इरान युद की टैंशन के बीच तुर्की के राश्पती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मौहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनेन की तरफ से हेजबुला द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरे यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़ेसे तबाही का जो मंजर है आप देख सकते हैं यहां पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से घाड़ी में खेमे बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पाफुल गृूप बन रहा है इस ग्रुप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो आक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साथ लिया है क्या खाड़ी के सभी पावर्पुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है साओधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजय ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूर डाल कर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है इस्राइल मेजाली मि गोरुष्मे मि न जूरिए जिलिकि अगूम आरासंदी आरासंदी अरासंदी इराइल एक एल जाते बाल हैं अगर ये इसराइल जैसे एक रषाम में पस्ता दिक रहा है उतना ही वर जोन में उसे जटके लगए है इसराइल की दर्ती धर्रा रही है इसराइल के आसमान में बारूप का बवंडर उठ रहा है कभी रॉकेट अटैक तो कभी ड्रोन से मिसाइले पंट रही है इसराइल के चप्पे चप्पे पर दुश्मनों के धमाके की चाप दिखाई देने लगी है लेबनान से लगी इसर कई दर्जन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे छोटे छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर ये देखिए सामने की जो हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इस बुल्ला ने नेतनियाहू आर्मी के बड़े आफिसर को मार कर देहला दिया है इसराइल पोसिस की आलन ब्रिगेट की 5030 बिटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुल्ला के हमले में मारे गए हैं 37 साल के मेजर गनिजाते लिबनान में हिजबुल्ला के किलाब जमीनी हमले में मारे गए हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है। अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले हैं। इसराइल के बारूट से पाड़ दिया। उसको देखने आ रहे हैं। एतामली के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मुहम्मद हैदर को भी सैन्ने ऑपरेशन का जिम्मा सौपा गया है। वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत की बाद हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम कासिम को बनाये गया है। नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी। लेकिन अमेरिका के रहते ये मुम्किन नजर नहीं आ रहा है। सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या। कैई देशों के भूते की बात नहीं। ब्राउन युनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं। देके हत्यारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोप खाने के गोले, तोपों के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफले, 14,000 अंटी टैंक मिसाइले और 8,700 MK 82 500 पाउंड बंब शामिल हैं। इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे हैं। इसराइल के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है। यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ। अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में है, हर तरफ से है, चाहे हत्यार हो, चाहे बाहुबल हो, चाहे आटम बम हो, इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सूपर पावर वो देगा, लेकिन युद्ध में कभी इसराइल को जुकने नहीं देगा। अमेरिका की यही गारंटी नितन्याहू को सभी दुश्मनों से भिढने की पावर देती है। सूपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूद दूनों के लिए जरूरी भी है। वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं। पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करनी जा रहा है और उसकी तयारी पूरी हो चुकी है। एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइलें दाख कर दुनिया को चौका दिया हो। लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। इसराइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भ्यानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है। इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं। इधर इसराइल के रक्षा मंतरी याउफ गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हडकम मचा कर रख दिया है। दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है। ज़रा देखे इसराइल के रक्षा मंतरी याउफ गैलेंट ने क्या कहा है। इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ। ज़रा बनाने की योजना बना रहा है। माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुकसान पहुचाने के लिए हुँगे क्योंकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेल शेत्र है। इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है। पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उला दो इरान के अजमी ठिकाने। लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है। दावा किया जारा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में एरान में आयब हुकम और परमानू वंका परिक्षन के दावो का सीक्रेट पता कर लिया है। इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बादचीत के दोरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीखे से दिया जाएगा। इसलिए बाइडन पर दबाओ बना चुका है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को दबाद नहीं करेगा। लेकिन जब से अमेरिका को खूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम क्यार में एटमी परिक्षन ही किया है। तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके आटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है। ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं। अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था। इसराइल के साथ बढ़ते संगर्श के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्च किया गया। भुकम का केंद्र कथित तौर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था। इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिकिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है। ऐसे अब दावे किया रहे हैं। भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है। दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनर्जी प्लांट के करीब था। बुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती हैं। ये लहरे वैसी नहीं थी, ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है। इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्स और विज्ञानिक ये दावा कर रहे हैं कि इरान ने परमाणू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था इसराइल को काफी नुकसान मौचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाइल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं जबर देगे इसराइल डिफेंस पोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मताबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बातचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके लावा आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉप कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रित्थ किया था खबरे ये भी है कि IDF की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लान इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमिटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोकिम उठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल इरान को तबहा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिल इस्ट में सूपर पावर बन जाएगा